लो भाईया वो गड़ी आ गई जब SI और CI की किस्त वाले सवाल जिनसे बच्चों को डर लगता है पेपर में जब आते हैं तो बच्चों का BPI हो जाता है तो भाईया आज वो सवाल SI और CI यानि साधारण व्याजों चक्रविद्धी व्याज की किस्त के सारे सवालों का होगा खात्मा कॉंसेप्ट के साथ शौर्ट ट्रिक के साथ सबसे बहतरीन बात और जो शौर्ट ट्रिक होगी ना मेरी वो यूनिवर्सल होगी आप समझेगा अगर SI की शौर्ट ट्रिक बताएंगे तो SI के सारे की इंस्टॉल्मेंट वाले क्वेस्चन में लगेगे तो SI की मैं देना, Share आप करना या ना करना, Like और Comment में गंजोसी मत करना, चलिए सुरू करते हैं, तो बहिया ये सवाल आप चुटकियों में करेंगे, लेकिन उस से पहले, चुटकियों में, ठिक, लेकिन उस से पहले मेरा रिक्वेस्ट सिर्फ एक है कि वीडियो को पूरा तब ही आपको चीज़े बहतर समझ में आएगी चलिए शुरुवात करते हैं सवालों से जैसे एक यह सवाल इस वक्त आपके सामने आ चुका है इस सवाल जिसको आप देख रहे हैं जिसमें सवाल लिखा हुआ है पांच वर्ष बात दे 3600 रुपए के रिण को पांच बराबर किस्तों में वार्षिक किस्तों में चुकाय जाना है यदि साधारण ब्याच की दर 10 प्रतिशत वार्षिक हो तो प्रतिक किस्त का मान क्या है मतलब यह सवाल साधारण ब्याच की किस्त का है बच्चों ने कैसे किया है कैसे नहीं किया है मैं आपको ऐसा कुछ नहीं ध्यान स समझेगा, आपको करना कै बहुत ध्यान से समझेगा, आप सिर्फ ये मान के चलो, किस्त का मान 100% है, और ये देखो, जब आप ये मान लिए कि किस्त का मान 100% है, और आप ये देखिए कि आपको कितनी बराबर किस्तें देनी है, तो बोले सर्फ 5 किस्तें देनी है, तो जितने क किस्ते है ना उसका गुणा इसमें कर लो तो आपके पास आ गया 500% येस और नो शौट ट्रिक ही शुरुआत करना हूँ शौट ट्रिक में आपके बता रहो ठिक पहला सवाल है इसलिए डीटेल थोड़ी शौट ट्रिक की बताएंगे फिर अगले पर हम लोग डारेक्ट करने क्या बोला मैंने आपने किस्त मानने 100% जितनी किस्त देनी है उसका गुणा करके हमने ये पता कर लिया कि हमें 500 रुपए 500% देना ही देना है अब मैं बात करता हूँ इस पर जो इंट्रेस्स लगेगा वो कितना होगा उसके लिए आप क्या करोगे जो भी समय आपको दिया ह कि 5 बराबर किस्ते हैं तो 5 वर समय होगा जो भी आपको समय दिया ध्यान से सुनना उसको आप घटते हुए क्रम में लिख लीजे जैसे यहां 5 है तो मैंने 5 को घटते हुए क्रम में लिखा 5,4,3,2,1 इसमें जो सबसे बड़ा है उसका काम खतम कर दिजे बांकी को जोड़ कर लिख लिए 10 अब आप समय 5 नहीं देखेंगे आप समय कितना देखेंगे सर 10 उसके बाद ब्याज की दर कितनी थी सर 10 परसंट थी और साधाराण ब्याज होता क्या है सर आपने पड़ा रखा है कि दर गुणे समय तो समय 10 दर भी 10 यानि ब्याज आपका लगा 100 परसंट ठ आप किस्त कितनी दे रहतें इंस्टॉल्मेंट कितनी दे रहतें सर 500 परसंट उसके बाद उस पर ब्याज कितना दे रहो सर जी 100 परसंट 500 परसंट किस्त का रुपिया हो गया 100 परसंट ब्याज का रुपिया हो गया यानि टोटल आप 600 परसंट अदा कर दोगे मैं ब्याज सह और इसी 600% की कीमत आपको यहाँ पर कितनी दे रखिए 3600, काम खतम हो गया सब, तो 600% की कीमत आपके पास 3600 दी है, आप 1% की कीमत बोलेंगे सर 6 होगी, इसलिए जो आपने किस्त मानी थी, 1% अगर 6 है तो 100% 600 होगी, आपकी किस्त का मान क्या जाएगा 600, बोलो की विए रहे, और अगला सवाल लेते हैं, जिससे मैं आपको सिखाऊंगा, अब थोड़ा और छोटा करते हैं, इसको वह कैसे करेंगे समझना, 944 रुपे का रिण है, समझना सवाल ध्यान से, 944 रुपे का रिण है, 4 बराबर किस्तों में चुकाया जाना है, साधारन ब्याज की दर 12%, मैं आपने decreasing order में घटते हुए क्रम में लिखकर बड़े वाले को काड़ दिया, बांकी सबको जोड़ लेंगे, तो 3, 2, 5 और 1, 6 हो गया, ब्याज की दर कितनी थी, 12%, 12, 72 प्लस 400, यानि आपने टोटल दिया, 472 परसंट, और ये कितने के बराबर है, 944 रुपे के, मुझे ऐसा है कि अगर मैं 472 का 2 गुना कर दो, तो 944 हो जाता है, तो कहोगे सर सही है, तो एक परसंट का मान अगर 2 रुपे है, तो आप बताइए आपकी किस्त कितनी थी, बोले सर 100%, एक परसंट 2 रुपे है, तो 100% 200 रुपे है, मुझा आई, कमेंट और लाइक, जरूर करिएगा, जर कितने की होगी, 200 रुपे, इस से सरल मैं आपको क्या ही बताओ, कोई नहीं बता पाएगा मित्र, चलिए, आगे देखता है, 12800 रुपे तीन साल के बाद देने है, यदि वो तीन किस्तों में चुकाना चाहता है, और पहली किस्त, दूसरी किस्त की आदा, और तीसरी किस्त की एक दिङाई हो, तो तीसरी किस्त गयाज किजिए, अदि बयाज की दर, 10 परसेंट है, ये सवाल भी इस प्रकार के साधारण बयाज की किस्त में सवाल आने लगता है, तो दो सवाल मैं नहीं आपको बताया, तीसरा सवाल देखिएगा, ये जो है na, ये वरी, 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 व यहीं तुम्हें तीसरी किस्त को अगर मैं 300 मान लूगा तो पहली किस्त 100 हो जाएगी, दूसरी किस्त 200 हो जाएगी, ठीक है, अच्छा, 12800 रुपर तीन साल के बाद देने थे, यानि कि कुल मिला का जो करजा है, 12800 का है, आगे बढ़ते हैं, कहता है यदि ब्याज की दर 10% हो, इसको समझना है आपको, ब्याज की दर कितनी हो, 10% हो, तो आप से पूछा क्या गया है इसमें, तो पूछा गया है तता पहली किस्त, तीसरी किस्त ग्याद करनी, यह वाली किस्त आपको ग्याद करनी कि कितनी हो, इस चीज को समझना थोड़ा सा, ठीक, मैं कह रहा हूँ कि अगर ब्याज्च की दर 10% है, तो इस हिसाब से, अगर मैं देखूं, 10% के हिसाब से, अगर मतर यहाँ पर 10% होता, इसका 10% 20 होता, तो यह किस्त होनी चाहिए 220, कितनी होनी चाहिए थी 220, य Defense, और नो, व लेहाँ सा, अब जैसे ही आपको पता चला, यह मैंने आपको एक अंधाजा लेने के लिए लिखा दिया था ये अगर तीसरी किस्ट 220 है तो पहली वाली जो किस्ट है इसका एक पिहाई थी पहली वाली किस्ट इसका एक पिहाई थी और दूसरी का क्या थी आदा थी तो इसी हिसाफ से हम score लेकर चलते हैं फिलाल खेर इस चीज़ को आप जाने दो ये 10% इतनी बासमन में आगे कि तीसरी किस्त क्या होने चाहिए थी 220 अच्छा इसका मतलब ये वाली किस्त क्या होगी मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि अगर सुनिए सर अगर 300 का मान 220 है एक कमान क्या होगा तो बोलोगे सर 220 बाटे 300 ये सो अगर एक कमान 220 बाटे 300 है तो 200 की वैल्यू क्या होगी どう 200 का गुणा कर लेंगे दो 0 से 2 0 खतम होगा 220 गुणे 2 बाटे 3 यानि कि ये वाली जो किस्त होगी वह कितनी होगी 220 बाटे ये वाली जो किस्त होगी इसको रफ कर देते हैं इसका मान क्या होगा 220 गुणे 2 बटे 3 यानि कि 440 बटे 3 मेरी बात को ध्यान सा समझना में तरह उसके बाद अगर मुझे सिर्फ 100 का मान निकालना होता तो आप कहते सर ये सिर्फ 220 बटे 3 हो जाता मैं आपसे कहना ये चाहता हूँ इस चीज को समझाने के लिए अगर मैं 3 को इधर इधर भेज दू तो अपने पास जो किस्तें आएंगी एक्चुल किस्तें वो क्या होंगी 220, 3 इसमें भी था 440, 3 इधर भेज देंगे 660 ये हैं अपनी किस्तें जिसमें 10% ब्याज की दर भी लग जाए अगर ये आप सही से निकाल लोगे तो आपका काम एजी हो जाएगा अब ज़रा देखिए टोटल करजा था 12800 का तो मैं अगर इनको जोड लेता हूँ तो अपने पास क्या आएगा 6, 4, 10 10, 12, 12 के 2 हासिल लगेगा 1, 6, 1, 7, 7, 4, 11 11 और 2, 13 एक 0 अगर 1320 ये किस के बराबर? 12800 के बराबर 0 से 0 काट दीजे 132 और इतना है यानि कि 1 का मान क्या हो जाएगा तो सर बोलोगे 1 का मान हो जाएगा 12800 बटे 132 और हमें सर निकालनी थी कौन से किस्त? कौन से किस्त निकालनी है भाई? तीसरी किस्त तीसरी किस्त क्या है भाई? 660 clear? solve करके answer देना था कि answer क्या आजाएगा याना का जबाब दीजे solve करके answer देना और बालकि अगर आप ऐसे भी थोड़ा समझो ना तो भी आंसर आजाएगा कि ये 6 से डिवाइड होगी 11 से तो होगी 6 से भी होगी तो इन सब में 6 से डिवाइड होने वाला option कौन सा देख रहा था बुले सर एक ही दिख रहा है कौन सा 6 वह उत्तर ठीक मज़ा आया अच्छा सवाल है ना अच्छा question है ना तो अब मैं बढ़ता हूँ आगे मुझे उम्मीद है कि इतना आप लोग कर ही लोगे और अगर नहीं कर पाओगे तो थोड़ा सा करना क्योंकि 11 से ये भी कड़े आता है असानी से 11 से ये भी कड़े आएगा कोई दिक्कत नहीं आएगे ठीक है मैं आगे बना रहा हूँ अब देखें next question आ गया यहाँ पर चक्रवद्धी ब्याज की किस्त आगे और जैसे ही आपके पास चक्रवद्धी ब्याज की किस्त आएगे ना तो ये और भी सरल हो जाता है अला कि मैं आपको पूरा भी बताऊंगा और भी सरल हो जाता है इसमें चक्रवद्धी ब्याज की किस्त में आप सिर्फ ब्याज की दर को फोकस करिए बस देखें आप कैसे ही समझोगे ब्याज की दर कितनी दी है 4% 4% को आप लिखते हो एक बटे 25 मतला 25 का जो मूल धन है उस पर एक ब्याज लगेगा तो 25 का मूल धन किस में कनवर्ट हो जाएगा 26 यानि कि ये 26 का जो अनुपात है यही आपकी इंस्टॉल्मेंट है यानि जो आप्शन 26 से कटे वो आंसर अब बोले सर 26 का तो पाड़ा ही नहीं आता कोई दिक्कत नहीं है तो जो आप्शन 13 और 2 से कट जाए दोनों से वो आंसर होगा 2 से ये कट नहीं सकता है 2 से ये नहीं कट सकता है 2 से ये नहीं कट सकता है क्योंकि इसकी इकाई में समसंख्या नहीं है आपका आंसर यह होगा, यह 13 से भी कटेगा, 2 से भी कटेगा, काट के देख लो, मज़ा आई सवाल, तो यह सवाल तो आप मुश्किल से मुश्किल 2 सेकेंड में कर सकते हैं, अब कोई बच्चा हलाकि यह कह सकता है और कहेगा भी अगी, सर अगर 2 option 13 से कटते हो, अगर 4 option 13 से कटते है, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, घबराना नहीं, अगर 2 option ऐसे होते हैं, जो 13 से भी कटते हैं, तो समय पर जाना होगा, अगर ऐसा होता है, दो बराबर किस्ते थी, तो अगर दो बराबर किस्ते थी, तो आप इसमें 13 गुणे 2 और कर लेते हैं, यानि दूसरा ओप्शन, जैसे एक ओप्शन ये 13 गुणे 2 से कटा है, अब अगर मैं इसको काट भी दूँ अगर 13 से, गौर करना 13 एकम 13, 13 चोको 52, तो ये दुबारा भी 13 से कटेगा और 2 से कटेगा, देख लो, 13 ठेक 104 और अगर 2 से कटेगा, तो 52 बार, यानि कि जितना समय होगा ना, फिर वो उतनी बार, 13 और 2 से कटेगा, ये खतम, ये खतम, ये answer, पूरा कैसे करते हैं, वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, पूरा कैसे करते हैं, पहले इ इसका मुलद्ण किसमें कण्वर्ट हो जाएगा 11 के मिसरधन में और यही जो मिसरधन होगा ना यही आपकी किस्त होगी किसकी चक्रवध्धी व्याच की तो हर वर्ष के अंत में उसे किस्त देनी पड़ती है तो किस्त का बुक्तान कितरा होगा जो option 11 से कट जाए वो answer मैं साब देख सकता हूँ यह 11 से नहीं कटता, यह नहीं कटता, यह कटेगा यह भी नहीं कटता, खाम-काम है इतना मैनत क्यों करना answer आगया 12,100 पर डीटेल क्या होती मैं बताऊंगा लेकिन पहले इस चीज को देख लो कैसे करता है अगला सवल देखो पांच परसंट की देर वर्ष के अंद पर दो समान किस्ते प्रतेक किस्त की रासी पूछ रहा है ब्याच की दर कितनी है बोले सर ब्याच की दर 5 परसंट है 5 परसंट का मतलब 1 बटे 20 20 का मूलधन 21 के मिसरधन में बदल जाएगा अब अगर किसी को 21 का पहाड़ा नहीं आता सर वो क्या करें कोई बात नहीं तो उसको 7 और 3 का तो आता होगा तो जो ऑप्सन 7 से भी कटे 3 से भी कटे वो आंसर देख लेते हैं 6 6 12 5 17 11 3 से कटता है पहले 3 से देख ले 6 6 12 12 5 17 11 11 कटेगा सारे 3 से कटेगा अब देखू 7 से कौन कटेगा 7 90 में 63 होगा 3 बचेगा 7 35 यह नहीं कटता है 7 से यह खतम हो गया 7 9 63 3 बचेगा 31 7 4 28 3 यह कटता है हो सकता है यह आंसर हो हो सकता है आगे भी तो चेक कर ले 7 9 63 यह 7 से नहीं कटेगा 7 8 56 5 7 सत्य उन्चाश है यह भी 7 से नहीं कटेगा यह आपका उत्तर हो गया अब मैं आपको यह बोल रहा हूं चक्रविद्धी ब्याज की किस्त वाला तो उससे कमी समय लेगा और 100% एक और यह option कोई मैंने नहीं set कर रहे हैं बच्चे कहते हैं कि option तो आपने set कर लेके इसमें केवल यह लिखना भूल गया हूं कि RRC Group D और NTPC की परिक्षा में यह ऐसे प्रष्ण पूछे गए थै यह लिखा नहीं है के वल इसमा मांकि प्रष्ण उसी के है भाई ठिक चलो अगले सवाल पर देखते हैं 13,360 परपय की बुक्तान रासी इतने वार्षिक ब्याज की दर्स से उधार लिग गई वापसी बुक्तान दो वर्ष में हो तो प्रते किस्त की रासी आठ सही तीन बटे चार परसंट आठ चोको 32, 32 और 35 बटे चार परसंट बहुत ध्यान से सुनियेगा 35 बटे 4 परसंट को अटाएंगे नीचे 100 लिख लेंगे समझ लो देख लो पूरा कैसे लिखते हैं क्या भाग आएगा पांस सते पैतिस पांस से कड़ गया बीज बार तो यह आज गया साथ बटे असी साथ बटे असी साथ बटे असी तो मैं इसको लिख सकता हूँ किसको 8 सही 3 बटे 4 परसंट को मैं लिख सकता हूँ 7 बटे में 80 इसका मतलब मेरे दोस्त यह हुआ कि 80 की चीज जो होगी वो 87 के मूलधन में बदल जाएगी अपसर 87 का टेबल तो नहीं आता है कोई बात नहीं तो 29 और 3 का तो आता होगा जो आप्षन 29 और 3 से कटे वो आंसार होगा सीधी सी दिख रहा है कि ये 29 से तो कटी नहीं सकता है 3 से 9 सा 16 ये 3 से नहीं कटेगा बांकि देखो 9 6 5 11 11 सा 18 3 से कट सकता है और ये भी 3 से कट सकता है अब देखना है इसमें 29 से कौन सा कटेगा कौन सा नहीं कटेगा मैं आपको क्या बताने जा रहा हूं उसको सुनो मैं अगर देखू कि 75-79 जो लिखा है ये 29 से कटता है कि नहीं कटता है ये 29 से कटता है 29 प्राइम नंबर है इसलिए पहड़ा देयान होना ही चाहिए 29 दूनी 58 15 में 8 जाएंगे 7 बचेगा 6 में 5 गया 1 बचा यहाँ पर लिख लिए मैंने 6 कितनी बार 2,8,16 यानि कि 7 बार होगा 7,9,63 के 3 आसिल लगेंगे 6, 7,2,14 और 6 7,9,63 के 3 आसिल लगेंगे 6, 7,2,14,14 और 6,20 हो जाएगा ज्यादा हो जाएगा 6 बार कर ले 5 बार 6 बार कर लगते हैं कभी-कभी मैं भी पाड़े भूल जाता हूँ 6,94 के 4 आसिल 5, 6,21,12 और 5,17 क्या बचा 2 अब 2 के बाद यहाँ पर 9 बचा था 29 से कट गया 29 से जैसे ही कट गया तो आंसर यह हो जाएगा यह खतम हो गया जो आप्शन 29 या 3 में तो यह दोनों 3 से नहीं कटे यह 3 से कटे थे लेकिन इन दोनों में 29 से एक ही कटेगा तो 29 से यह कटा यह आंसर ठीक? मैं पूरा भी बताऊंगा कैसे सवालों को करते कैसे हैं यह देखें कुछ धन उधार लिया गया था अब यहान से सुनना यहाँ पर अपकी बार आपको किस्त का मान दिया है और अपकी बार पूछाए कितना धन उधार लिया गया था यह आपको बताना ध्यान से समझेगा कैसे करते इसमें भी rate of interest कही खेल है इसमें rate of interest और समय दोनों के लिए आएगा दो वर्ज का समय rate of interest 5% है 5% मतलब 1 बटे 20 20 मतलब 20 की चीज 21 के मूल धन में बदल जाएगी बोले हाँ सर बदल जाएगी तो जो पहली किस्त है न भाई कितनी है 882 रुपय शौर्ट ट्रिक समझेगा इसको आप मिस्र धन के बराबर करिए और 20 का मान निकाल लीजिए पहले मूल धन का हिस्सा आ जाएगा 21, 84, 84, 21, 42, 42, 42, 84 यानि कि मूल धन का पहला टुकड़ा जो होगा 840 होगा अब मैं दूसरे टुकड़े की बात करता हूँ कैसे किस्त तो सेम ही है बोले किस्त तो सर अब भी भी 882 है तो किस्त सेम है तो मूल धन का दूसरा टुकड़ा कैसे निकालेंगे स्कॉयर करके बराबर करो 421 का स्कॉयर 441, 20 का स्कॉयर 400 का मान चाहिए 441, दूनी 882 400 गुणे तो 800 मूल धन का दूसरा टुकड़ा आगया 800 पहला टुकड़ा 840 दूसरा टुकड़ा 800 टोटल जोड दीजिये मूल धन कितना हो गया 840 और 800 यानि कि 1640 रुपय उधार लिए गया थे कितना रुपय उधार लिए गया तो 1640 सही जवाब 1640 मेरी बास समझे भाया कोई दिक्कत किसी को नहीं अब की बार किस्त 121 की है धन पूछ रहा है ब्याच किदर 10 परसन 10 की चीज 11 के मिसर धन में बदले 121 बराबर 11 के है तो 10 कमान क्या होगा सर 1 कमान 11 होगा 10 कमान 110 हो जाएगा मूल धन का पहला टुकड़ा 110 दूसरा टुकड़ा 121 को उसक्वाइर करेंगे तो 121 के ही बराबर थी और 10 का सक्वाइर 100 100 कमान क्या आजाएगा 100 ही आजाएगा पहला टुकड़ा 110 दूसरा टुकड़ा 100 पहला टुकड़ा 110 मूल धन के लिए दूसरा टुकड़ा 100 यानि कि total धन कितना उधारी ली गई बोले सर 210 सवाल खलास ठिक समझ आया बोले हां सब अब मैं आपको बताता हूँ कि जो किस्त वाले सवाल थे इनको आप सेकेंडों में कर रहे थे उनको अगर पूरा करते तो कैसे करते समझो सेम सी चीज पहले साल में 10 की चीज 11 की होगी सवाल पढ़िएगा कहता है किस्त बराबर है तो किस्त बराबर करने के लिए इसमें हमें क्या करना होगा 11 से गुणा करना होगा तभी 121 की किस्त बराबर होगी तो इसमें भी 11 से गुणा हो गया अब देखी यहां भी किस्त 121 की यहां भी 121 की लेकिन मूलधन की अगर मैं बात करता हूँ तो यहां मूलधन 110 दिखेगा, यहां मूलधन 100 दिखेगा, टोटल मूलधन हुआ 210 और सवाल के हिसाब से मूलधन कितना था, बुले सर 21000, समझो यानि 210 का मान अगर मैं आपसे कहूँ कि 21000 के बराबर है, जीरो से जीरो काट लीजे, एक का मान आजाएगा 100 मेरे मित्र अगर एक का मान 100 आ गया, तो किस्त चाहिए थी, किस्त क्या थी, बुले सर, 121 थी, एक का मान 100 है, तो 121 का मान क्या होगा? 1200, फिर से वही आंसर आया की नहीं आया, 1200, तो इतना करना ही क्यों, जब हम लोग उसको सरल तरीके से देखते ही खतम कर सकते हैं, बुले हुआ है ना, मज़ा आई इस तरीके के सवाल में, इस ट्रिक में मज़ा आई सभी को, सब लोग जवाब दीजे, कि SI और CI की किस्त वाल काभी तक पेपर नहीं हुआ, बस सभी लोगों से रिक्वेस्ट यह है कि लाइक और कमेंट करना बिल्कुल मत भूले, जितना ज्यादा से ज्यादा लाइक और कमेंट करेंगे, उतना मुझे अच्छा लगेगा, ठीक, प्रोचसाहन मिलता है, मैं आपके लिए आगे के करेंगे झाल झाल